वेलकम टो जनिक एजोकेशन अभी जो यह क्रैश कोर्स आप देख रहे हैं यह बिसिकली जेई के एक्जाम को टार्गेट करते हुए है जेई का एक्जाम आप जानते हैं दो फेज़ेज में होता है फर्स फेज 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 तो फेज में जो mathematics और journal intelligence reasoning के जो topics आते हैं उस चीज़ को हमने particularly इस course में cover किया है अब एक खास बात यह है कि आपने आप मेंसे बहुत सारे बच्चों ने gate के लिए भी पढ़ाई करी है तो हो सकता है कि यह course जब आप पढ़ें तो आपको ऐसा लगे कि यह थोड़ा मतलब level नहीं यह course का या बहुत ज़ादा high level पर नहीं लिए गए questions तो उसका simple सा reason यह है कि जो JE का exam है यह exam gate की exam से अलग है सबसे पहले तो mind में आपको यह चीज बिलकुल अच्छे से clear रखनी होगी JE का exam एक speed test exam है intelligence test exam नहीं है gate का exam है intelligence को test करता है वो speed test नहीं है वहाँ पर आपको sufficient time मिलता है questions को करने का JE के exam में आपको questions को करने के लिए time कम मिलता है और यहाँ पर calculator भी allowed नहीं होता तो questions कोई बहुत typical नहीं आते हैं यह basic SSC के level के ही आते हैं CGL की exam जो CHSL की exam होती है उस तरह की questions आते हैं तो हमारा aim यही है यहाँ पर कि जल्दी से जल्दी हमें कुछ specific concepts जो हैं उनको सीख लेना है जिसमें से frequently questions repeat होते हैं exam में तो इस crash course में हम वही कर रहे हैं हम frequently repeating जो topics है important है उनको पहले पढ़ रहे हैं और बाकी का जो भी extra part बजता है वो से हम full course में करेंगे अभी for the time being crash course में जो cover किया गया है अपने quant के important topics almost 70% quant का section cover हुआ है almost 30% reasoning का section cover हो गया है तो बाकी का जो है वो हम full course में complete करेंगे अभी के लिए frequently repeating topics को हमने discuss किया है सारे सारे questions जो discuss किये गए है वो previous year papers में से discuss किये गए है तो अब आपके responsibility बनती है कि आप इस course को देखें और पूरी तरह से जो JEE के पुराने papers है या फिर जो आपके पास book available है उसको solve करना शुरू कर दे तो इस तरह से आप इसको पढ़ सक किजिए अगर आपको लगता है कि questions का level बहुत साथ नहीं है तो यह level इसले नहीं है because ultimately यही demand करता है JEE का exam क्योंकि अभी आपको वो question easy लग रहा है बट वही चीज exam hall में उस environment में correctly solve करना भी challenge होता है so focus on practicing more instead of thinking कि यह हमारे intelligence level से नीचे है आ फिर उपर है okay so in this way you can prepare so क्योंकि time क start करेंगे RRB JEE के लिए जो specifically general intelligence and quantitative aptitude का section आता है उसका discussion और जैसा कि आप जानते हैं कि RRB JEE के exam में आपको calculators allowed नहीं होता just like in gate exam वहाँ पर तो आपको ए calculator मिल जाता है यूज करने के लिए but in RRB what you have to remember कि क्योंकि calculator नहीं है तो सबसे पहली चीज आती है calculation techniques आपको calculation अपनी जो techniques है calculation जो है उसको बहुत अच्छा करना होगा it's the reason is very simple कि जो questions आते हैं बहले ही वो अपन QA section के बोले या फिर अपन reasoning in case या फिर अपन general science भी बोल सकते हैं फिर engineering का जो पार्ट होता है उसमें भी you know it well कि अपने को calculations लगते ही है okay calculation के मेना तो possible नहीं है engineering so you have to be very very good at calculation मतलब आप को कोशिस यह करना है कि जो basic multiplication है divisions है subtraction addition है यह जो processes है यह आपको अच्छे से clear हो क्योंकि अभी तो क्या situation होता है as you have done engineering और अभी आप engineering हो सकता है कर रहे होंगे तो problem क्या होता है कि हमें two into two करने के लिए वे calculator यूज़ करने के आदत है okay mindset ऐसा बन चुका है क्योंकि हम इतना ज कि जो छोटे-छोटे calculations हैं वो आप खुद से कर पाए mentally कर पाए या फिर pen and paper यूज़ करके कर पाए okay the simple meaning is कि without calculator कर पाए तो हम सबसे पहले जो focus करेंगे वो calculation techniques पे ही करेंगे कि आपको पूरी तरह से यह चीज़ समझ में आ जाए कि आप कैसे mental calculations कर सकते तो जिसको पन वेदिक mathematics बोलते हैं तो वेदिक mathematics it's a very deep topic उसमें तो 6-7000 तरह की अलग-अलग methods होते हैं बट आपन क्या करेंगी जो specifically जो अपने को काम का है इस वक्त जो exam point वी से important है उन चीज़ों को समझ लेते हैं क्योंकि quant के section में आप जानते होंगे कि यहां पे simplification chapter भी आता है number system भी आता है और arithmetic के topics आते हैं average allegations, compound interest, simple interest इस तरह के तो वहाँ पर हमें basic additions, multiplications करने रहते हैं उस process को बिल्कुल clear कर लेते हैं तो देखिए सबसे पहले आपन बात कर लेते हैं addition की कोई नई technique नहीं है आप सभी ने school में इसे discuss किया है पड़ा है बट क्या होता है भूल जाते हैं दीरे दीरे तो आपन simple सा method समझ लेते हैं अब देखिए addition में क्या होगा single digit का addition होता है तो इतना problem नहीं आता है जब double digits में जाता है for example मैं कहता हूँ आपको की add 46 and 53 और add 46 and 59 so generally एकदम से click नहीं होता mind में कि इसका addition क्या होने वाला है तो फिर आप क्या करते हैं आप calculator का use करने लग जाते हैं बट आप यह देखिए कि यह जो addition है इसको mentally ही करिए इसको break करके करिए इसको एक साथ मत कीजिए break करके कैसे break करके using the concept of place value ओके place value आपने सिखा है बच्पन में 9 की place value units की है 5 की place value 10s की है so हम क्या करते है 46 और 59 को इस तरह से add नहीं करते हम 40 और 50 को add कर देते हैं और दूसरे addition में हम 6 plus 9 कर देते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि तो बड़ा ही simple है इसमें नया क्या है तो मैं वही कह रहा हूँ आपसे कि नया कुछ भी नहीं है सिर्फ यह technique आपने पढ़ी है बट आप भूल जाते हैं तो इसलिए इसको रियाद कर लीजिए 46 प्लस 59 for example अगर मुझे करना है तो 40 प्लस 50 एक अलग calculation करेंगे 6 प्लस 9 एक अलग करेंगे फाइनल रिजल्ट को जोड़ दीचे यह एक टेक्निक हो सकता है कि आप प्लेस वैल्यू को यूज कर लो ओके दूसरा टेक्निक इसमें यह हो सकता है कि यूज closest 0 का मतलब कि आप इसको addition कुछ इस तरह से करो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं एक 0 एवेलेबल हो जाए आपको units place पे 0 एवेलेबल हो जाए तो कैसे कर सकते हैं देखो अगर मैं इसमें से 1 यहाँ पर रख दूँ तो 49 प्लस 1 60 हो जाएगा तो आप सोचिए कि 60 में 45 जोड़ना आसान है या फिर 46 में 59 जोड़ना आसान है तो इस वेरी सिंपल वेसे बात है कि अगर मैं 1 यहाँ रख दूँगा तो 60 में 45 जोड़ना इस comparatively easy ओक कि हमें दिखता है आसी की 105 हो जाएगा तो comparatively easy है इस calculation से तो closest 0 का यह method है आप इस तरह से इसको use कर सकते है आप च 50 और यहां से अपने 4 दिया है तो इसको 55 लिखके भी आप calculate कर सकते है तो it depends on you पूरी तरह से आपके उपर है कि आप किस तरह से इसको add करना चाहते है ओके so this is the process of addition तो यहाँ पर माल लीजे 2 term है 3, 4, 5, 10, कितने भी terms हो you can simply add using the closest 0 और you can use the place value method कोई सा भी टेक्निक आप now let's talk about subtraction now again subtraction करने में सबस्यादा problem आता है addition तो easy होता है subtraction difficult लगता है थोड़ा सा तो हम क्या करेंगे हम subtraction करने के लिए भी subtraction को basically convert कर देंगे in terms of addition किस तरह से देखें for example हमें 159 या let's suppose 139 लेते हैं 136 लेते हैं और simple करते हैं let's suppose मुझे 136 में से 49 subtract करना है now how will you subtract 49 from 136 तो एकदम से click नहीं होता कभी-कभी तो calculator use करें तो calculator use नहीं करना again यहाँ पर भी आप ही चीज़ कर सकते हैं try to use the concept of place value okay तो place value से कैसे हम देखेंगे यह क्या है 4 है यहाँ पर 10s की place पर यहाँ पर 10s की place पर 3 है लेकिन यह 2 digit है यह 3 digit है तो इसको मैं कुछ इस तरह से break कर देता हूं कि 130-40 okay 130-40 plus 6-9 okay हमने क्या कर रहे है units place को अलग कर दिया और 10s place को और 10s और इसके साथ जो 100s place था क्योंकि यह 2 digit number है तो इसको भी 2 digit के form में ही ले लिया हमने तो 130-40 कर दिया और 6-9 कर दिया तो आप देख सकते है 130 में से 40 subtract करना it's quite easy so this will be 90 and minus यहाँ पर क्या हो जाएगा plus of minus 3 so you can see यह calculation अब easy हो गया यह वाला भी आप mentally कर सकते हैं यह वाला भी आप mentally कर सकते हैं तो यह place value की मदद से आप इस तरह से simplify कर सकते हैं यह पहला टेक्निक वाद दूसरा क्या है इसको अब addition के form में convert कर लिजे addition के form में किस तरह से देखिए उसका simple सा meaning यह होता है कि 136 है तो इसको तो मैं as easy लिख दे अब यह 49 है इसको मैं लिख देता हूँ इसको मैं यहाँ पर हमने बिसिकली इससब्ट्राक्शन को एडिशन के फॉर्म में कर दिया और यहाँ पर हमने इससब्ट्रैक्शन को एडिशन के इसको प्रैक्टिस करते जाना है बार बार इसको प्रैक्टिस करिए कोशिच करिए काल्कुलेशन करने की तो in that case you will be able to understand यह तो देखिए basic subtraction हुआ जब हम integers की बात कर रहे हैं अगर माल लीजे decimal फॉर्म में क्या होगा so for example let's suppose हमें subtract करना है 1. let's suppose 1 भी नहीं लेते हैं इसको हम लेते हैं 2 में से हमें subtract करना है let's suppose 1.79 okay let's see कि मुझे 2 में से क्या करना है मुझे 1.79 subtract करना है तो मैं 2 में से 1.79 किस तरह से subtract करूँगा एक तो टेक्निक हो का कि हाँ ठीक हम direct subtraction कर लेते हैं लिखके की 2 और फिर carry over चला के इस तरह से कर लेते हैं ठीके decimal के बाद जो भी number है क्या है यहां पे 0.79 okay 0.79 आप इसका ले लेंगे once compliment जो की mentally सोचना easy है इसका क्या लेंगे once compliment तो 0.79 का once compliment मतलब कि मैं one में से क्या subtract करूँ कि 0.79 आजाए या फिर one minus 0.79 करने पर क्या आएगा तो once compliment ऑफ 0.79 क्या होगा one minus 0.79 तो यह basically कितना होता है 0.21 होता है तो मैं क्या करूँगा यह once compliment का मैं इस 1.79 को 1.79 को convert कर दूँगा 2 में क्या करूँगा इसको round up कर दूँगा इसको round up तो round up कराते है कितना हो गया यह 2 तो 1.79 को मैं लिख दूँगा 2-0.21 2-0.21 क्या गरा है इसको round up कर दिया तो इस तरह से form में लिख दिया हमने क्योंकि 2 में से यह आप से track करोगे तो यही आने वाला है तो आप देखे हमारा calculation जो ऐसा था वो क्या बन गया 2-2 2-0.21 और जैसे यह 2-2-0.21 बना है यह 2-2 cancel हो गए तो answer आगया 0.21 तो यह तो हुआ mechanism आपको क्या करना है आपको सिर्फ याद यह रखना है कि अगर मुझे 2 में से 1.79 सब्ट्रैक करना है तो हम क्या करेंगे हम सीधा इसको round up कर देंगे nearest integer पे और उस nearest इस integer को इसमें जब्ट्रैक कर देंगे और जो decimal के बाद number है उसका once compliment add कर देंगे तो देखिए क्या करा इसको round up किया और इसका once compliment add कर दिया इसको round up करा इसका once compliment add कर दिया and you will get the value as 0.21 तो यहाँ पर देखिए और कुछ calculation लेते हैं let's suppose 4 minus 1.995 4 minus तो क्या करेंगे आप इसको round up करेंगे nearest integer तो इसको round up किया तो क्या बन गया 2 तो मैंने लिग दिया 4 minus 2 फिर क्या करेंगे फिर इसका 0.995 का once compliment ले लेंगे once compliment क्या होगा 0.995 का 0.005 तो हम यहाँ पर add कर देंगे 0.005 and this calculation becomes 2.005 this is the result this is the result for this तो ultimately क्या करा हमने हमने once compliment की power को use कर लिया यहाँ पर इसके concept को use कर लिया ताकि हम decimal calculations को भी simplify कर सके this is how this calculations work अब माल लिजे हैं यहाँ पर question कुछ ऐसा हो जाए कि let's suppose 3.71 minus 2.89 अब सवाल आजाएगा कि 3.71 minus 2.89 इसको करना है तो क्या करेंगे यहाँ पर यहाँ पर भी अगिन हम क्या करते हैं सबसे पहले तो इसको round up कर देते हैं और 3.71 है तो आप इसको 3.71 के नजरिये से ना देखें इसको आप देखिए कि 3 एक integer है और यह उसका decimal पार्ट है fractional पार्ट है so imagine this as 3 plus 0.71 यह mentally हमने imagine कर लिया अभी आपको लग रहा है कि calculation लिखने में बड़ा लंबा जा रहा है बट आप mentally जब इसको करेंगे तो यह mentally बहुत easy होता है बहुत fast होता है तो देखिए 3.71 का हमने ऐसा लिख दिया इसका अगर मैं round up करता हूं तो nearest integer क्या हो गया? 3 और फिर इसका अगर मैं once compliment लेता हूं तो once compliment किता हो गया? 11 बितलब 0.11 तो अब देखिए यहां पर calculation simple हो गया यह और यह cancel out हो गया बचा क्या? 0.71 और 0.11 बस इन दोनों को add कर देंगे तो 0.82 this will be your final result तो हमने क्या करा? अगर मैं लिजे आगे वाला term भी आपको decimal के form में दिया है तो decimal part को separate कर दिजे आप क्या करेंगे? इसको round up करा इसके complement को add करा और जो इसका decimal part था उसको भी इसमे add कर दिया तो ultimately इसका decimal part और इस part का complement add हो जाएगा इन दोनों को हम क्या कर देंगे? add कर देंगे तो यहां पे तो 3 और 3 ही था हमाली जे यहां पे 13 होता तो क्या होता ultimately? यहां पे 13 आ जाता और यहां पे 3 ही रहता तो यह 0.82 तो क्या आया? fractional part जो था उसको add करने पाया प्लस साथ में एक 13 और यह जुड़ जाता तो ultimately answer आ जाता 13.82 So this is how it works यहां पे हम क्या कर रहे है basically जो हमारा calculation है subtraction का उसको simplify करने की कोशिश कर रहे है और simplify करने के लिए हम क्या कर रहे है हम once complement का इस्तमाल कर रहे है So this is how fractional subtractions will going to work So इसे note कर सकते है Next technique जो आता है next जो आपको calculation में important है वो है that is multiplication Multiplication Again multiplication is very important काफी जादा questions होते है जहां पे आपको बड़े multiplications भी करने रहते है अब देखे कैसे इसको समझना है mentally कैसे improve कर सकते है हमारा mental multiplication तो देखे For example अगर मैं आपसे कहता हूँ multiply 6 into 7 6 and 7 मैं आपसे बोला What is the result of 6 into 7 तो आप बड़ी आसानी से बता देंगी कि हाँ this is 42 because you know the table of 6 you know the table of 7 76042 या 67042 जो भी आप पुलना चाहे लेकिन जैसे ही हमने कहा What is 16 into 7 अब जैसे 16 into 7 होगा तो क्या होगा यहां पर हमें थोड़ा सा time जादा लग जाएगा compared to this इस चीज को सोचने में कि 16 into 7 कित्ता होता होगा तो हम क्या करेंगे हम mentally करने लग जाएंगे कि 16 और 7 को multiply करा जाए तो 76042 का 2 carry over 4 7107 and adding 4 will give you 112 तो यह जो basically आपने multiplication किया multiply किया जो कि हमें copy पे सिखाया जाता है ultimately हमने right से left multiply किया लेकिन problem क्या है problem यह है कि right से left multiplication में मुझे यह value भी याद रखना है मुझे यह value भी याद रखना है और फिर जब दूसरा multiplication होगा तो उसमें addition के लिए भी value याद रखना है मतलब values यह याद रखनी है वह काफी जादा है और दूसरी चीज जो mind work कर रहा है वह mind right to left नहीं work करता आपने कभी देखा होगा अगर आपन किसी चीज को देखने जाते है तो आपन क्या करते हैं हम हमेशा left से लेके right की तरफ move करते it is always from left to right हमेशा आपने देखा होगा human brain इस तरह से trained है तो हमें क्या करना है हमें ultimately इस calculation को इस तरीके से ना करके left to right के direction में करना है बस सिर्फ इतना सा process करना है and you can master this calculation और यह process कैसे किया जाएगा जब हम इस multiplication को convert कर देंगे addition में okay when we will convert this multiplication to addition now it is very simple I hope you have understood what the technique is the technique is basically use the place values of numbers place value कैसा 16 into 7 करने के लिए मैं इसको 16 or 7 imagine नहीं करूंगा मैं इसको 10 plus 6 into 7 imagine करूंगा okay 10 plus 6 into 7 तो आप देखिये 7 into 10 करेंगे तो यह 70 आएगा और 7 into 6 करेंगे तो 42 आएगा मतलब यह 7 into 1 करा तो 7 into 1 को मैंने 70 लिखा because 1 का place value 10 है 7 into 6 को मैंने 42 ही लिखा because 6 का place value units ही है तो उसमें कोई change नहीं हो रहा लेकिन 7 into 1 is 7 but its place value is 10th so it is 70 now you can imagine कि 70 and 42 add करना easy होगा या फिर 16 into 7 multiply करना easy होगा so very obvious 70 plus 42 is easier okay कैसे करेंगे 70 plus 42 भी आप कैसे कर सकते है पहले 30 इसमें जोर दीजिए तो यह 100 बन जाएगा and then बचा हुआ पाट भी जोर दीजिए तो यह 112 बन जाएगा so this is how the calculation or multiplication works when you start multiplying from left to right okay तो एक और calculation लेते हैं let's suppose 36 into 7 now how will you multiply 36 into 7 तो वीडियो pause करके answer कीजे comment में कैसे multiply करेंगे mentally करना है इसको 7 into 3 7,021 लेकिन ये 10s की place है तो ये 210 होगा ये आपको mind में रखना है ये ऐसे लिखना नहीं ये copy पे mind में रखना है 210 result final achieve हो चुका है उसके बाद 7 into 6 करा तो 42 तो 210 में 42 increase कर दीजिए and you will get the result as 252 okay this is how calculation will work बड़ा number लेते हैं let's suppose 137 into 7 okay let's suppose 137 into 7 how will you multiply this 7 into 1 लेकिन ये 700 होगा okay 700 होगा 7 into 1 उसके बाद 7 into 3 करा जाएगा तो 7 into 3 करेंगे तो this is 21 but इसका place value is basically 10 so it is 210 okay and 3rd 7 into 7 that is 49 now अब आप क्या करेंगे जभी 3rd calculation करेंगे तो उसके पहले इन दोनों को mind में add कर लेंगे आपने 700 सोचा पहले 210 सोचा तो 910 अब आपके mind में stored है तो अब जो भी addition किया जाएगा वो 910 में आगे किया जाएगा इसलिए 7 into 7 when we multiply we will get 49 so 49 we will get added to 910 so 910 में 49 बढ़ाएंगे तो 959 अजीव हो जाएगा so ultimately इसका result आजाएगा इन दोनों का addition is 910 and then plus 49 again so finally you will get as 959 now again यह जो calculation है यह mentally करना है यह अभी हमने board पे लिखके देखा है because हम process को सीख रहे तो यह process को देखिए अच्छे से और सारा calculation कोशिश करिए mentally करने की और number लेते हैं देखिए for example 12.9 into 8 now we have to multiply 12.9 into 8 now how we will do this again the process will remain same कि आप multiply करेंगे left से right में और यहांपर decimal है तो क्या करें decimal को भी छोड़ देते हैं decimal को भूल जाते हैं हमें सिर्फ दिखता है कि यह 129 into 8 लिखा हुआ है अभी decimal हम को याद भी नहीं कि लिखा है कि नहीं तो हम simple इसको देखते हैं 8 100 8 लेकिन यह 800 क्यालाएगा 8 2016 बटी 160 क्यालाएगा तो 800 में 160 जोड़ दिया जाएगा तो 960 960 बन गया आगे जो addition होगा 8 into 90 72 तो 72 कैसे add करेंगे आप 960 में 72 किस तरह से add करेंगे mentally कैसे possible होगा आप पहले 72 में से 40 इसमें जोड़ दीजिए तो यह 1000 हो गया 72 में से मैंने 40 हटा दे तो बचा क्या 32 तो अब इस ही बात है 1000 में 32 और बढ़ाऊँगा तो यह जाएगा 1032 हाला कि यह calculation कोई बहुत difficult नहीं है लेकिन फिर भी अगर आप mental technique को सीख जाते हो कि किस तरह से flow चल रहा है calculation का तो आपके लिए बढ़ा असान हो जाएगा अब देखिए यहाँ पर decimal कहा था 12.9 लिखा था तो मैंने 12.9 को basically 8 से multiply किया है इसलिए यहाँ पर भी एक decimal लगा देंगे and the result is 103.2 okay so this is how the technique of multiplication will work if we take another calculation let's suppose कुछ एक practice के लिए calculations लेते हैं जो के आपको बताना है नीचे मुझे comment मों बताईएगा के answer आते हैं आपके first calculation is 9.87 into 0.07 second calculation is 10.86 into 900 okay 10.86 into 900 third calculation 0.1277 into let's suppose 0.4 this is the third calculation तो यह तीन calculation है mentally करने है time लगता है कोई बात नहीं लगने दीजिए थोड़ा सा समय लगेगा एक बार अगर आपने process सीख लिया तो exam में आपका calculation बहुत fast हो जाएगा इसलिए इसको पिल्कुल प्रैक्टेस करके अच्छे से answer कीजिए कमेंड में कोशिश करिए आप answer वही लिखे जो actually आपका आ रहा है ताकि आप match कर पाएं कि आपका सही है या गलत है अगर आप ऐसा करेंगी कि पहले calculate कर लेंगे फिर calculator में check करेंगे तो इसका मतलब यह हुआ कि आपको आपके calculation पर confidence नहीं आ रहा तो confidence build करने के लिए ज़रूरी है कि mentally आप 2-3 बार कर लिजिए आपको लग रहा है कि नहीं एक बार में गलत किया मैंने तो फिर से उसको एक बार दोहरा लीजिए अगर वापस से answer same आता है तो possibility है कि हाँ आपका answer से ही है और गलत आता है तो फिर इसका मतलब कुछ mistake है तो इसी तरह से learning को हमें follow करना है तो यह तीनो calculations की जिए आगे बढ़ते हैं चलिए next आते है अब देखिए हमने क्या सीखा हमने सबसे पहले addition की बात करी then subtraction then multiplication and finally अब आता है division अब अगर मैं division की बात करूँ तो देखिए यह प्रॉपर division की जो process है complete division जो है वो तो वही रहेगी उसमें कोई बहुत change नहीं होने वाला क्योंकि division क्या होता है division is basically successive subtraction अब यह क्या चीज़ है यह आपन number system में सीखेंगे अभी जस समझ लीजे division का जो process है वो तो वही रहेगा division में जो एक concept है important जो कि आपको questions को answer करने में help करेगा मतलब option select करने में help करेगा that is the approximation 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 एक important concept है यह आपको not only in number system यह आपको data interpretation वाले topics में भी काम आता है यह कई बार reasoning में भी काम आता है कई बार engineering के topics में भी engineering में जो आप multiple choice का कोई answer tick कर रहे होते तब भी काम आ तो इसलिए हमें approximation technique को अच्छी से समझ लेना है अब approximation क्या चीज है approximation मतलब अगर मैं आपसे पूछू what percent of let's suppose what percent of 959 is let's suppose 183 so question मैंने यह पूछा कि what percent of 959 is 183 183 जो number है यह 959 का कितना percent है कि 183 959 का कितना percent है मतलब यह question कैसा हुआ कि what percent of total marks is marks obtained इसको ऐसा imagine कर लीजे कि question कैसा लिखा हुआ है this question is basically what percent of total marks is marks obtained तो आप कैसे निकालते है percentage आपका जो degree का percentage होता है या school में आप निकालते थे you calculate by आपका है dividing marks obtained by total marks into 100 this is the formula for percentage marks obtained upon total marks into 100 similarly यहाँ पर भी यह है कि what percent of 959 is 183 मतलब 183 959 का कितना percent है तो यह निकालने के लिए हमारे पास technique क्या है कि 183 upon 959 into 100 तो यह calculation करेंगे percentage आ जाएगा लेकिन आप देखेंगे कि यह calculation में 180 959 थोड़े से tedious number है अगर आप इसको पूरा simplify करने जाएगे division करने जाएगे तो यह काफी बड़ा calculation होगा तो हम क्या करते हैं यहाँ पे इसको approximate करने की कोशिश करते हैं ना कि पूरा calculate करने की total marks क्या है मेरा यहाँ पे 959 मतलब denominator is basically the total value total value तो इस total value का 100% क्या है 959 अब अगर मैं इसका 10% लेता हूँ तो 10% कितना हैगा 95.9 10% is basically 95.9 तो अगर मैं 959 के 10% लोगा तो 95.9 आएगा क्या 183 इससे बड़ा है हाँ बड़ा है इसका मतलब यह जो value है यह जो percentage है यह 10% से तो बड़ा है कितना बड़ा है वो भी check करते हैं अब देखिए 10% से बड़ा है तो अगला value क्या करते हैं हम 20% ले लेते हैं सिधा सिधा let's take 20% so 95 का अगर आप double करेंगे 95 का double करेंगे so it will be something around 95.9 का अगर आप basically double करेंगे तो यह 191 के आसपस आएगा 191.something आएगा 191.something में मतला मैं इसको बोल देता हूं something 192 approximately यह 192 अब अगर इसका 20% 192 है लेकिन हमें तो 183 चाहिए तो ओवेसी बात है कि हमारी value 20% से छोटी है लेकिन 10% से तो बड़ी है तो यहां पर हम देखते हैं यहां पर किस तरह से हम calculate करें हम देखते हैं सबसे पहले कि value 183 यह 10% की ज्यादा close है यह 20% की ज्यादा close है तो देखिए किस के close है ओवेसी बात ही 20% की ज्यादा close है तो फिर आप क्या करेंगे अब अगर आप निकालेंगे 1% 1% let's calculate 1% of 959 तो 959 का 1% हो गया 9.59 9.59 में तो 9.60 approximately माल लेजिए अब मैं देखता हूँ 20% है 192 1% है 9.59 तो 19% कितना होगा 19% 20-1 कर देंगे 192-9.59 अब 1-9.59 192-9.59 कैसे करेंगे अब 10 माइनस कर दीजिए तो 192 में से 10 घठाया तो 182 होचा और फिर 0.59 तो इसका complement कितना हो जाएगा इसका 0.41 उसको add कर दीजिए तो 182.41 इस तरह की एक value आपको मिल जाएगी यहाँ पर 19% कितना है 182.41 मतलब मैं approximately कह सकता हूँ कि यह value is nearly equals to 19% मतलब 19% के आसपास है कुछ एक decimal place उपर निचे होगा बट उससे जादा difference नहीं है यह 18% नहीं है यह 20% नहीं है यह 19% में आगे पीछे कुछ value है यहाँ पर हमने इसको approximate कर दिया गा अब देख सकते हैं यह है आपका approximation technique अब आप सोथ सकते हैं कि इस तरह का अगर आप पूरा calculation करते हैं तो यह कितना tedious हो जाता कितना लंबा चला जाता तो इसलिए आप क्या करेंगे कि इसको आपको इसको सिर्फ approximate करना है तो approximate करके हमने बोल दिया कि यह near about 19% आएगा तो यहाँ पर कोई calculator का हमने use नहीं करा सीधर सीधर technique करा तो इसी तरह से कुछ questions भी आप करने हैं comment box में बताइएगा 37 upon 82 is what percent कितना percentage चाहिए approximate answer चाहिए हमें तो exact answer नहीं भी मिलेगा तो चलेगा second 1073 upon 18429 and third इसको यहाँ पर and 200 is not required okay so यह percentage है आपको approximations calculate करना है और approximate percentage कितना आता है यह यहाँ पर बताना है ताकि आपको यह समझ में आ जाए कि approximation technique किस तरह से work कर रही विकास अगर यह procedure आपको clear हो गया तो आपको बहुत easily बाकी की chapters है जहाँ पर हम arithmetic को discuss करेंगे जापर हम थोड़ा सा modern maths भी discuss करेंगे वो topics बड़े आसानी से clear होते चले जाएंगे okay so this is all about calculation techniques इसमें इस चादा और detail में वैसे तो बहुत सारी चीज़े है पर अपने को जो exam point of view से अभी urgent में सीखना जरूरी है वो यह topics है okay practice करिए comment box में आंसर पताईये and we'll move to the next topic so thank you